इतने ही में त्रप्त हो गई हो तुम हेल्थ में लगई बस त्रप्त हो गई केवल तुम्हारा लक्ष स्वास्त बनाना था कि परमात्मा को प्राप्त करना अच्छा वो लो आज कल लोग हेल्थ बनाने में लगे हुए हैं परमात्मा को प्राप्त करने में नहीं लगें एक सी का बृत करते हैं अमावस का बृत करते हैं सोमार का बृत करते हैं मंगलवार का बृत करते हैं बृत इसलिए करते हैं कि भगवान मिलें मैंने का मूर्ख मत बनाओ जिस दिन तुम बृत करते हो उस दिन एक हजार रुपिया का पेमिंट हो जाता है । फलाहर में बोलो होता कि नहीं 不錯 कि अछिस दिन हजार दोहजारल का फलहर बन जाता है कि नगी बन जाता भोजन से जञादा महगा पड़ता है कि नहीं पड़ता है तो तुम भगवान को प्राप्त करने के लिए बृत कर रहे है कि हेल्थ बनाने के लिए कर रहे है बोलो भाई जूट क्यों बोलते हो ये बृत का नातक क्यों करते हो याद रखना बृत तो ये है जो मनुजी कर रहे है बोलो है बृत की नहीं ये मनुजी जो कर रहे है यही ब एकादसी हो गई बहुत बढ़िया एकादसी रही आज तो क्या पूछना ये ब्रत है ये ब्रत नहीं है प्यारे केवल मात्र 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 फलहार हो लबुनात्र फलहार अलपाहार फलहार में भी अलपाहार जिससे हमारा शरीर शिकस्त ना हो जाए हम कम से कम चलने फ्रने की छंता रख सकें इसके लिए हम मात्र फलहार में भी अलपाहार लें स्वल्पाहार जिसको कहते है ठीक है ना तब माना जाएगा कि सच्चा तुम ब्रत कर रहे हो सच्चा ब्रत भी माना जाएगा समझे लो एक बार हम क्या वतामें आपको इकादर्शी के दिन एक महत्मा मेरे पाश आ गए है बोले स्वामी जी इकादर्शी है मैं तो ब्रत हूं मेने का हमारे हाँ फलहार बनता है भंडारे में तो वो तो सभी के लिए बनता है बुले माराजी वो हम भंडारे में गए थे तो पंगत तो हो चुकी है अब मैंने का अच्छा तो कोई बात नहीं है तब मैं विवस्था किये देता हूं समय से आप नहीं आए लेकिन आ गए हो तो आपको फलहार मिलेगा मैंने का फलार में आप क्या लेते हैं ये बताएं आप बताएं फलार में बुले माराजी पांच कुलो आम और पांच कुलो कलाकंद और तीन कुलो दही और दो कुलो रबडी इतना ही मगादोवस परियाप थे क्या मैं कोई राच्छा सुन सादू हूं मैंने का देखो ये लंबा बजट बुले इतना ही परियाप्त है भार सीधी सी बात हम लोग खाने के लिए जी रहे हैं नहीं नहीं ये सिद्धांत नहीं होना चाहिए हम खाने के लिए ना जीए हम अपने लिए ना जीए हम तो अपनों के लिए जीए और भगवान के लिए जियें भगवत प्राप्ति करने के लिए यह सिद्धान्त होना चाहिए महराज मनु अपने लिए नहीं जी रहे हैं बोलो संपून विश्टु का कल्यान करने के लिए जी रहे हैं कि नहीं जी रहे हैं यह जो तपस्या कर रहे हैं वो अपने लिए नहीं कर रहे हैं बोल जन्म की कथा में आपको सुना रहा हूं ये बड़ी मार्मिक कथा है इस कथा को सुलोगे मन से तो तुम्हारा कल्यान हो जाएगा सारी की सारी भ्रमात्मक इस्तियां समाप्त हो जाएंगी हमेशा हमेशा के लिए मैं निचोर सुना रहा हूं सार सुना रहा हूं महराज मनु को बाणी सुनाई दी तो हिष्ट पुष्ट तन भय सुहाए मानु अब ही भवन्ते आए जैसे अभी भवन्ते चले आ रहे हूं बाणी ने कहा ब्रह्म नाध हुआ ब्रह्म बाणी बोली मांगो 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 जो मांगोगे हम देने को तयार हैं मांगो मनु जी ने का देने वाला जब तक सामने नहीं आ जाएगा तब तक हम क्या मांगें देने वाला सामने तो आवे ब्रह्म की बाणी ने का कि मैं दे तो सकता हूं ब्रह्म बोला मैं दे सकता हूं बाणी बोली मैं दे शकती हूं लेकिन बाणी ने का कि मैं आ नहीं सकती हूँ, ब्रह्म कहता है मैं आ नहीं शकता हूँ, दे सकता हूँ मनु जी ने का आप क्यों नहीं आ सकते हैं ये बताओ मनु जी ने का आप आ क्यों नहीं सकते हैं भगवान ने का इसलिए कि मेरा कोई आकार नहीं है आकार हो तब ना आवें मेरा कोई आकार ही नहीं है इसलिए मैं क्या दे दूँ आके बैसे दे सकता हूँ जो मांगोगे मनू जी ने कहा जिसका कोई आकार नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिल्कुल बेकार जिसका कोई आकार ही नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिल्कुल बेकार आपको देना है तो आकार लेकर के आना पड़ेगा मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या भक्तों को आपने दर्शन नहीं दिया भगवान ने का दिया तो यदि भक्तों को आपने दर्शन दिया है तो क्या मुझे दर्शन नहीं दे सकते बाणी ने कहा कि भक्तों ने आकार स्वयम दिया मुझे और जो भक्तों ने आकार दिया उसी आकार को लेकर के मैं आ गया मेरा अपना कोई निजी आकार नहीं है एक संत ने तो बहुत अच्छी बात कहीं क्या ना मैं निराकार हूँ ना मैं साकार हूँ भक्त की भावनां से तदाकार हूँ भक्त की भावनां से तदाकार हूँ बोलो भई भक्त जैसा आकार देता है भगवान उसी आकार में आ जाते कि नहीं आ जाते बग्त प्रहाद में भगवान का आकार चाहा। तो खंब से निरसंग बन करके प्रगठो गए और भक्त पहलाद को दर्शन दिये. बोलो दे दिये कि नहीं दिये अश्णे के रूप में प्रगठो गए. कौन नहीं इसलिए तुम ही बता दो आकार दे दो हम उसी आकार में आ जाते हैं। अब मनुजी आकार दे रहे हैं द्यान से सुनना है बहुत ब्रिया है जो सरूप बस अरे सिम मन माही और जही कारन मुन जतन करा ही जो भु सुन्डी मन अरे मालस हन सा अगुन सगुन जही निगाम प्रसन सा देखई हम सरूप भरी लोचन कृपा करहू प्रन कारत मोचन देखई हम सरूप भरी लोचन कृपा करहू प्रन कारत मोचन जो भगवान सिव के हिर्दय में हिर्द्यस्त है वही रूप ले करके आप प्रगठ हो जाएं अच्छा आप सब जानते हैं भगवान संकर के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्द्यस्त है अब थोड़ा सा इस पर ध्याना करशित कराना चाहता हूँ जो सरूप बस्यू मन माही संकर जी के मन में कौन सा रूप बसा हुआ है संकर जी के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्द्यस्त है अच्छा भाई आप जिसके नाम का जब करते हो इमानदारी से बताओ वही परमात्मा आपके हिर्दय के अंदर आएगा कि नी आएगा निश्चित आएगा और संकर जी जिसके नाम का जब करते हैं वही भगवान स्यू के हिर्दय में हिर्दयस्त हैं तो आप संकर जी से पूछा गया कि आप किसके नाम का जब करते हैं तो संकर जी तो तुम पुनी राम राम दिन राती ओ सादर जब हूँ अनंग अराच बोलो भगदान संकर दिन रात राम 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 बोलो यही जबते हैं कि नहीं तो संकर जी के हिर्दय में राम जी बैठे कि नहीं बैठे और बोलो आज मनु जी सगुन साकार रूप में स्री राम को ही प्राप्त करेंगे कि नहीं करेंगे करेंगे आपने सुईकार कर लिया कि हमाराज करेंगे तब तक एक सच्छन खड़े हो के बोले माराजी रुको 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 मैंने का क्या बात है क्या बात है बोले इसमें हमें संका है मैंने का संका क्या है बोले आपने ये तो फिर गोसामी जी ने ऐसा क्यों लखा कि राम राम सिव सुमरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे इसका मतलब सोए थे तभी जगे तो दिन रात कहां हो गया अब कहां दिन रात है आप ही बताएं मैंने माथा पकड़ लिया क्या बताओं इसको क्या समझाओं? कैसे समझाओं? अच्छा चौपाई ये भी है कि नहीं? राम राम सिव सुमरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे और एक चोपाई यह भी है जो मैं कहे चुका हूँ तुम पुनि राम राम दिन राती दिन और रात तो कहे माराज दिन रात अगर राम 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 संकर जी जपे तो फिर ऐसा क्यों लखा कि जाना सती जगत पती जागे जागेवानी सोय थे तो सोय थे तो राम राम कैसे कहे आप ही बताओ मैंने का सास्त्र कहता है तुम समझते नहीं हो सास्त्र कहता है सास्त्र की बात माननी चाहिए तो बोले सास्त्र क्या कहता है आप बताईए सास्त्र कहता है कि आप जब सोने लगें तो सोने के पहले आप राम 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 कहके सो जाएं और जब जागने लगें तो राम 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 कह करके जागें इससे होगा क्या सास्त्र कहता है इससे ये होगा कि कोई भी प्रानी राम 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 कह के सोएगा और राम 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 कह के जगेगा तो सोने और जागने के मध्ध में जितनी भी स्वासाइं चलेंगी वो सब राम नाम के भजन से जोड़ दी जाएंगी इसलिए सोते समय भी आपका भजन ही माना जाएगा अब बोलो इसमें कोई घाता है इमानदारी से बताओ अब किसी भी पार्टी का आदमी हो तो राम राम कहके सो जावे तो कोई दिक्कत है बताओ भाईया कौन परेशानी की बात है फाइदा ही है कि राम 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 कहके हम सो रहें राम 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 कहके हम जगें यही नियम है वो आजकल बड़ी भीड़मना है आजकर लोग सोते हैं तो राम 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 कहके नहीं सोते आजकर लोग तेली वीजन देखके सोते वो लो सोते की नहीं सोते घर घर में टीवी लगी है टीवी देखके सोते हैं लोग अच्छा जब जगते हैं तो राम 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 कहके नहीं जगते हैं संकर जी राम राम कहके जगे पारवती जी समझ गई सती जी समझ गई मेरे पती जग गई क्योंकि राम राम कह रहे वो आज कल की पत्नी समझ जाती है पती जब जगता है कब समझती है पती राम राम कहे तब नहीं समझती पत्नी जग गई पती कहे चाय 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 तो पत् लेते हूं वो चाय है कि जहर है सोचो जहरा और मैं कहता हूं कि चाय चाय कहके तुम जगे तो दिन भर तुमारा चाय चाय में निकल गया चाय का मतलब है असांती यह चाय का मतलब क्या है तुम सब जानते हमारी भासा समझ रहे हो कि नहीं चाय का मतलब है असांती मैं दावे से कहता हूं चाय चाय कह करके मत जगो प्यारे राम राम कह करके जगना जो राम राम कह करके जगते हैं उनका पूरा दिन सांती में बितीत होता है शांती में गुजर जाता है क्योंकि राम राम से सांती मिलती है राम जी के नाम से क्या मिलत चाहिये है सांती मिलती है बहो मिलती है कि नहीं मिलती ह्लstorm नाम इसलिए लिया जाता है राम नाम की जब इसलिए कि या जाता है क्योंकि शांती का भण होता है इसलिए सोने की स्थिती में जो स्वासाएं निकली हैं वो सब राम नाम के संकिर्तन से जोड़ दी जाएं